Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Google Looker Studio course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग एक बहुत ही बेसिक सी जो रिपोर्ट है वो तैयार कर सकते हैं, और जो रिपोर्ट हम लोग तैयार करेंगे वो Google Search Console की रिपोर्ट जो है वो तैयार करेंगे। क्योंकि कुछ चीजें स्टार्टिंग में अगर हमें समझनी है तो उसके लिए जो सबसे सिंपल डेटा सोर्स है वो Google Search Console है, जिसमें बहुत सारी ऐसी डेटा है जिसको आप बहुत ही आसानी से इंटरप्रेट कर पाते हैं, तो आपके लिए आसानी हो जाती है उसकी रिपोर्ट बनाने में। एक चीज का हमें हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई रिपोर्ट बनाने जाते हैं आपको इन सारी चीजों की स्टार्टिंग से ही क्लियरिटी होनी चाहिए कि आखिर हम रिपोर्ट में क्या दिखाना चाहते हैं, किन क्वेश्चंस का आंसर हम रिपोर्ट में चाहते हैं और किस तरीके से हम उसको दिखाना चाहते हैं, विजुअली किस तरीके से हम उसके अंदर जो चीजें हैं उनको रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। ये आपको स्टार्टिंग से ही क्लियर होना चाहिए। कुछ जब आप रिपोर्ट्स बना लेंगे गूगल Looker Studio के ऊपर तो आपको ये क्लियरिटी हो जाएगी, आपको समझ में आने लगेगा कि किस टाइप की डेटा को किस टाइप के विजुअलाइजेशन से दिखाना चाहिए ताकि वो बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट हो पाए। तो ये थोड़े से अनुभव की बात है, टाइम के साथ ये चीज आपको धीरे-धीरे समझ में आ जाएगी। फाइन, तो यहाँ पर जैसे मैंने कुछ चीजें आपकी आसानी के लिए पहले ही लिख रखी हैं कि हमें क्या देखना है। जो हमारी बेसिक Google Search Console की रिपोर्ट होगी उसके अंदर हमें क्लिक्स को आइडेंटिफाई करना है कि कितने क्लिक्स आए, हमें इंप्रेशंस जानने कितने इंप्रेशंस हुए, हमें सीटीआर देखना है, हमें एवरेज पोजीशन देखनी है। तो ये सब नंबर्स के फॉर्म में हमें देखना है। तो इसके लिए जो विजुअलाइजिंग एलिमेंट हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं वो स्कोर कार्ड का हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं। स्कोर कार्ड में केवल हम लोग नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, एक विजुअलाइजिंग एलिमेंट होता है, जैसे डिफरेंट डिफरेंट ग्राफ्स होते हैं, जैसे हमारा डोनट चार्ट होता है, जैसे हमारा टाइम चार्ट होता है, ऐसे ही हमारा एक स्कोर कार्ड होता है जो बेसिकली सिंपल नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो मैं अगर आपसे पूछूं क्लिक्स कितने आए तो आप बोलोगे 200 क्लिक्स आए, तो उसके लिए score card is fine. But अगर हमें हमारे क्वेश्चंस का आंसर इस तरीके से चाहिए, हमारे सवाल रिपोर्टिंग में इस तरीके से हैं कि मैं ये जानना चाहता हूं कि मेरे क्लिक्स कितने आए टाइम के साथ। फॉर एग्जांपल अगर मैं ये जानना चाहता हूं इस वीक में पर डे हमारे जो क्लिक्स हैं वो किस तरीके से आए, जैसे फॉर एग्जांपल 5 तारीख को कितने क्लिक्स आए, 6 तारीख को कितने आए, 7 तारीख को कितने आए। इन दैट पर्टिकुलर केस आपका काम स्कोर कार्ड से नहीं चलेगा, आपको टाइम चार्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। टाइम चार्ट क्या होता है? सिंपल से हमारे चार्ट होते हैं जो दो एक्सेसेस पे आप डेटा प्लॉट करते हो, एक एक्स एक्सेस होती है आपकी और एक वाई एक्सेस होती है। टाइम चार्ट के अंदर एक्स एक्सेस पे हमारे पास टाइम होता है, जैसे 5 तारीख, 6 तारीख, 7 तारीख, 8 तारीख, और जो वाई एक्सेस होती है, ठीक है, जो हमारी वर्टिकल वाली एक्सेस होती है, उस वर्टिकल एक्सेस के ऊपर हमारे पास ये वाली जो चीजें हैं, जैसे अगर हमें इंप्रेशंस दिखाना है तो इंप्रेशंस हम सेलेक्ट कर लेंगे, क्लिक्स दिखाना है तो क्लिक्स हम सेलेक्ट कर लेंगे, सीटीआर दिखाना है तो हम सीटीआर सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमें पता चल जाएगा कि डेट वाइज या वीक वाइज या मंथ वाइज अगर हमें किसी चीज की एनालिसिस करनी है, मतलब टाइम के साथ अगर मुझे किसी चीज की एनालिसिस करनी है तो हमें टाइम चार्ट की जरूरत पड़ती है। तो ये बहुत ही बेसिक सा सिनेरियो जो है वो मैंने लिया हुआ है ताकि आपको समझ में आ जाए कि रिपोर्ट्स किस तरीके से बनती हैं। अब गाइस हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग सीधे आ जाते हैं अपने Looker Studio के ऊपर, क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे, रिपोर्ट के ऊपर जाएंगे और यहाँ से सबसे पहले तो हमें हमारा जो डेटा सोर्स है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो अभी मैं कोई भी Google Search Console जो हमारा अकाउंट है वो नहीं सेलेक्ट कर रहा हूं, मैं यहाँ पर जो हमें सैंपल डेटा दी होती है उसी का हम लोग यूज करेंगे, जो Google Search Console की सैंपल डेटा है, right. So I will select it और मैं यहां से इसको कर देता हूं ऐड। तो हमारी सैंपल जो गूगल कंसोल की डेटा है वो यहां पर हमें दिख जाएगी। फाइन, थोड़ा सा हमें इसको सुंदर भी बनाना है, मतलब रिपोर्ट्स बना रहे हैं तो ऊपर हेडर वगैरह हमें लिखने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर एक बेसिक रिपोर्ट इसका नाम डाल देता हूँ, ठीक है, और Google Search Console लिख देता हूँ, ठीक है। It totally depends on you कि आप इसका क्या नाम रखना चाहते हैं। और उसके बाद ना मैं यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, मतलब शेप्स वगैरह भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, सो that आप यहाँ पर बड़ी आसानी से जो है कुछ ग्राफिकल वे में भी अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो मैं शेप ले लिया। अब शेप लेने के बाद मैं इसको कुछ ना कुछ कलर्स वगैरह दे देता हूँ, right. So let me give it this colour, ये मैं कलर दे देता हूँ यहाँ पर, और इसके ऊपर मैं लिख दूंगा Google Search Console डेटा। तो उसके लिए यहाँ पर टेक्स्ट वाला एलिमेंट है, तो बहुत ही सिंपल होता है ये, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ Google Search Console report, ये मैं लिख देता हूँ, और इसका जो फॉन्ट वगैरह है उसकी भी थोड़ी सी फॉर्मेटिंग हम लोग कर देते हैं। इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ यहाँ पर, let's keep it to forty, ठीक है। और मैं थोड़ा सा इसको यहाँ पर इंक्रीज कर दूंगा। बहुत ही बेसिक सी रिपोर्ट जो है वो हम लोग बनाने वाले हैं यहाँ पर। थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको इस टाइप की रिपोर्ट्स को बनाने में, और मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड कर दूंगा और इसका कलर जो है that I am going to change, तो ये ब्लैक का कलर मैं चेंज करके इसको व्हाइट कर देता हूँ। इन केस अगर आप कोई लोगो वगैरह लगाना चाहते हैं यहाँ पर ताकि आपकी रिपोर्ट और बेहतर दिखने लगे तो वो भी आप कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा और इसको इंक्रीज कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा और ठीक लगने लगेगा ये, ठीक है। तो मैंने इसको इंक्रीज कर दिया यहाँ पर, या आप छोटा कर लो क्योंकि अब आपको और भी चीज़ें अगर इस्तेमाल करनी तो you can make it small, ठीक है। मैं इसको छोटा कर देता हूँ यहाँ पर। एंड यहाँ पर मुझे अगर लोगो लगाना है तो मैंने ऑलरेडी सेव करके रखा हुआ है। आप इमेज पे जाएं, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर करें, और मैंने यहाँ पर लोगो जो है वो सेलेक्ट करके रखा हुआ है। तो मैं लोगो यहाँ से पिक कर लूँगा और इस लोगो को मैं यहाँ जो है ना वो लगा देता हूँ एक बार के लिए, फाइन। अब जो भी आप रिपोर्ट बनाएंगे आपको पता है कि वो रिपोर्ट आप यहाँ पर सारी चीज़ें नीचे जो है, जो स्कोर कार्ड्स वगैरह की भी बात कर रहा था, वो सारी चीज़ें आप यहाँ नीचे जो है उनको रखने वाले हैं, राइट। तो जब आप नीचे रखेंगे तो देखो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने क्लिक्स लिखा है कि जो क्लिक्स हैं वो आए एक हज़ार, बट अगर आप कुछ चीज़ें फिल्टर करना चाहते हैं डेट के बेसिस पे, आपको समझना है कि एक हफ्ते में कितने क्लिक्स आए या एक महीने में कितने क्लिक्स आए, तो उसके लिए आपको एक कंट्रोल लगाना पड़ता है यहाँ पर, वो होता है हमारा डेट रेंज कंट्रोल। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो रिपोर्ट्स होती है ना, ये रियल टाइम रिपोर्ट्स होती है। तो रियल टाइम रिपोर्ट्स में you can play with this date range, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी यहाँ पर अगर हमें डेटा दिख रही है और अगर हमें उसको स्पेसिफिक डेट रेंज के हिसाब से स्टडी करना है, तो फिर यहाँ पर जो हमारा कंट्रोल है वो डेट रेंज का कंट्रोल होना चाहिए, उसको हम लोग कर सकते हैं, राइट। अब हमें क्या करना है, जैसे यहाँ पर जो मैंने चीजें बनाई थी, हमें क्लिक्स, इंप्रेशन, साइट सीटीआर और एवरेज पोजीशन जो है वो दिखानी है स्कोर कार्ड के अंदर। तो बहुत ईजी है, आप एड अ चार्ट के ऊपर जाओ और यहाँ से स्कोर कार्ड जो है वो उठा लो यहाँ से, ठीक है।
मैं स्कोर कार्ड यहाँ से उठा लेता हूँ, राइट। तो यहाँ पर देखो ये हमें क्लिक्स दिखा रहा है, right. So it is showing us clicks, बहुत अच्छी बात है। मैं इसको कॉपी करता हूँ, ये सेम यहाँ आ गया और ये भी हमें क्लिक्स दिखा रहा है। तो अब हमें क्लिक्स नहीं देखना है, राइट, हमें क्या देखना है, हमें इंप्रेशंस देखने हैं। तो I drag the impressions over here, right. तो अभी देखो आपको यहाँ पर इंप्रेशंस दिख रहे हैं, देन आपको यहाँ पर क्लिक्स जो है वो दिख रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद हमें जो थर्ड चीज देखनी है दैट इज, वो हमें देखने हैं यहाँ पर सीटीआर, ठीक है। जैसे हमें सीटीआर देखना है तो मैं सीटीआर यहाँ ड्रॉप कर दूंगा इसको सेलेक्ट करके, ये मुझे सीटीआर दिखाने लगेगा, एवरेज सीटीआर। उसके बाद मैं फिर से इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ और इस बार मुझे जो है इसके अंदर देखना है एवरेज पोजीशन, तो मैं एवरेज पोजीशन यहाँ पर ड्रैग करके लाकर रख सकता हूँ, राइट। अगर आपको ये जो आपने स्कोर कार्ड बनाया इनको कोई स्टाइलिंग देनी है, कोई शेप देना है, तो उसके लिए what you have to do is, ये जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे, if you go to style, right, तो स्टाइलिंग के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको सारी चीजें दिखेंगी कि आप ये जो दिखाना चाहते हैं सेंटर में जैसे इंप्रेशंस आप दिखाना चाहते हैं या कहां पर दिखाना चाहते हैं। अगर आपको इसको बैकग्राउंड कलर देना चाहते हैं that you can also give, जैसे मैं इसको अगर ये बैकग्राउंड कलर देना चाहूँ that I can also give, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा विजुअलाइजेशन के जो एलिमेंट्स हैं उनको आप और स्टाइलिंग वगैरह दे सकते हैं। उसके बाद अगर मुझे लग रहा है मेरे को यहाँ पर ना एक लाइन जो है वो खींचनी है तो मैं एक लाइन यहाँ पर खींच दूंगा। तो ये हमारी जो है वो बेसिक मैट्रिसेस हो गई हैं, राइट। तुम चाहो इसको कुछ हेडिंग देना चाहो और तो that you can also do, जैसे कि हम लोग बहुत ही बेसिक से एक रिपोर्ट बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पर जो है मैं एक सेलेक्ट कर देता हूँ बेसिक मैट्रिक्स, ठीक है। ये हमारी बेसिक मैट्रिक्स हो गई। अगेन ये आपको क्या हेडिंग रखनी है that totally depends on you, मैं आपको केवल ऑप्शंस बता रहा हूँ, राइट। सो मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ एक बार के लिए, राइट। और इस वाले चार्ट को मैं डिलीट कर देता हूँ, this is actually not required. वो पहले से बाय डिफॉल्ट जब हम बनाते हैं एक रिपोर्ट को ओपन करते हैं तो कुछ डेटा वो दिखा देता है, that is it, right. So ये आप देख सकते हो इस तरीके से, राइट। अब अगर इसको आपको देखना है कि रियल टाइम में जब मैं इसको किसी के साथ शेयर करूंगा तो किस तरीके की दिखाई देगी, तो आपको जाना है व्यू के ऊपर, ठीक है। व्यू के ऊपर आप देख सकते हो, जैसे ये अगर आप डेट रेंज सेलेक्ट करो, जैसे मैं सेलेक्ट करता हूं 1 से 4 मार्च, ठीक है, या यहां से मैं इसको ले लेता हूं, जैसे अगर मुझे कस्टम लेनी है that I can also do, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शंस हमें यहाँ पर दिए हुए हैं। तो लेट्स से मैं लास्ट 7 डेज की जो है वो रिपोर्ट अगर देखना चाहूँ, ठीक है, तो इन केस अगर यहाँ पर कोई डेटा होगी तो दैट यू कैन सी, देख रहे हैं आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। अगर आप और ज़्यादा रिपोर्ट देखना चाहें, जैसे 1,52,000 इंप्रेशंस जो है वो लास्ट 7 डेज में थे, अगर लास्ट 28 डेज की आप रिपोर्ट देखना चाहें तो आप देख सकते हैं इंप्रेशंस बढ़ गए, क्लिक्स बढ़ गए, सीटीआर में भी थोड़ा सा बदलाव आया, फाइन। सो इसीलिए मैं कह रहा था ये जो डेट रेंज वाला जो ये फिल्टर है या जो डेटा का ऑप्शन है ये आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ता है। मैं फिर से इसको एडिट मोड में लेकर जाता हूँ, राइट। सो ये हम लोगों ने एक बेसिक जो हमारी मैट्रिक बनानी थी वो हमने बना ली। नाउ यहाँ पर हमें और भी ऑप्शंस दिख रहे थे, जैसे हमें एक विजुअलाइजिंग एलिमेंट का इस्तेमाल करना है विच इज टाइम चार्ट. तो टाइम चार्ट पे हमें इंप्रेशंस ओवर टाइम दिखाने हैं, क्लिक्स ओवर टाइम दिखाने हैं, सीटीआर ओवर टाइम दिखाना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं जाऊंगा यहाँ पर एड अ चार्ट के ऊपर, देखिए डेटा का जो विजुअलाइजेशन है वहां दिख जाएगा आपको। तो मैं टाइम सीरीज को यहां से सेलेक्ट कर लूंगा और यहां पर मैं इसको टाइम सीरीज को ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या दिख रहा है आपको, ये डेट दिख रही है, दिस इज टोटली फाइन. मेरे को नीचे जो है ना वो डेट ही देखनी थी, तो मुझे यहाँ पर डेट दिख रही है सत्रह फरवरी, बाईस फरवरी, मतलब एक हफ्ते के हिसाब से मेरे को यहाँ पर दिख रहा है। मेरे को क्लिक्स दिखाने थे, क्लिक्स भी दिख रहे हैं, ठीक है, बट क्लिक से पहले मेरे को इंप्रेशंस दिखाने थे, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं आ जाता हूँ, ठीक है, और इसमें मैं क्लिक्स की जगह यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इंप्रेशंस, और इसको मैं यहाँ ड्रॉप कर दूंगा इंप्रेशंस को, राइट, और क्लिक्स को मैं हटा देता हूँ यहाँ से, मुझे एक साथ तो कंपेरिजन करना नहीं है। So these are the impressions, these are the clicks. और अगर मुझे इसी टाइम पीरियड में मुझे अगर, अ, जो है वो सीटीआर भी देखना है तो I can go ahead and select the CTR, तो मैं यहाँ से सीटीआर भी सेलेक्ट कर लूंगा और मैं क्लिक्स को हटा देता हूँ। तो अभी आप देख रहे हो, राइट, तो ये जो आपको रिपोर्ट दिख रही है, मैं थोड़ा सा इसको सेट कर दूं, ठीक है, और ये जो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है, I can copy this text again, ठीक है, वो मैं नीचे यहाँ पर कर देता हूँ टेक्स्ट को कॉपी करके, और यहाँ मैं लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ reports with respect to time, ठीक है। अब नाउ सपोज ये रिपोर्ट आपने तैयार कर ली है, तो मैंने बहुत ही बेसिक सी रिपोर्ट आपको बताई ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि इधर से डायमेंशंस और जो हमारी मैट्रिसेस हैं उनको कैसे पिक करते हैं। यहां से हम डेटा को दिखाने के लिए जिस चार्ट के, जिस विजुअलाइजेशन की हमें जरूरत है वो कैसे हम उठाते हैं, ठीक है, ये आपको समझ में आ जाए, राइट। एंड अगर आप इसको किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं कर सकते हैं, जब वो इसको देखेगा तो वो इस तरीके से दिखाई देगा, राइट। सो यहाँ पर ये डेट सेलेक्टेड है। देखो जब मैं फरवरी 17 सेलेक्ट करता हूँ तो जितने भी यहाँ पर डेटा के एलिमेंट्स हैं सब में देखो 17 फरवरी से। लेट से अगर मैं केवल लास्ट 7 डेज उठाता हूँ या मैं केवल टुडे की रिपोर्ट देखना चाहता हूँ, ठीक है, केवल आज की तारीख की मैं रिपोर्ट देखना चाहता हूँ, that I can also see, ठीक है। अभी यहाँ रिपोर्ट अगर नहीं पॉपुलेट हुई तो नहीं दिखाई देगा आपको। जैसे मैं अगर देखना चाह रहा हूँ, लेट से मैं यहाँ पर लास्ट यस्टरडे की देखना चाह रहा हूँ, राइट। सो यस्टरडे की रिपोर्ट अगर मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ, कोई भी डेटा नहीं है, ठीक है, डेटा पॉपुलेट नहीं हुई होगी। मैं थोड़ी सी और सेवन डेज की डेटा ले लेता हूँ, राइट। अगर मैं सेवन डेज की डेटा ले लूंगा तो आप देखोगे यहाँ पर आपको एक एक दिन की रिपोर्ट दिख रही है, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है, इस टाइप की एक एक दिन की रिपोर्ट दिख रही है, राइट। सो इस तरीके से जो ये एलिमेंट्स हैं, विजुअलाइजेशन के एलिमेंट्स हैं, उनका आप इस्तेमाल करते हो, इस तरीके से आप रिपोर्ट्स देखते हो। आई बिलीव अभी आपको बहुत ही बेसिक सा फंडामेंटल क्लियर होगा कि एक बेसिक सी रिपोर्ट जो है वो किस तरीके की बनाई जाती है। बाकी इसको सुंदर करना है, अगर आपको सजाना है तो उसके लिए ये स्टाइल वाला सेक्शन है। अब ये देखो प्रैक्टिस से आएगा। ये जैसे मैं यहाँ पर गया और स्टाइल में मैं आता हूँ और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको दी हैं, पैडिंग आप दे सकते हो, ठीक है, आपको चार्ट का हेडर जो है वो दिखाना है नहीं दिखाना है, there are so many options जिनको मैं एक एक करके जो है वो एक्सप्लोर करूंगा। बट अभी आप ये समझिए कि डेटा सोर्स को कनेक्ट करके कैसे हम लोग डेटा को यहाँ पर देखते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.